Hi friends, मैं श्वेता आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पे। फ्रेंड्स, आज कुक विद श्वेता में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Matar Mushroom banane ki recipe. ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है और मैंने इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो आपको ईजिली घर में मिल जाएंगे और बहुत ही इजी तरीके से मैंने इसको बनाना बताया है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर इसे ट्राई करें और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो।
250 ग्राम मशरूम लें, उसको अच्छे से क्लीन कर लें। हर एक मशरूम को चार पीसेस में कट कर लें। 500 ग्राम मटर लें, चार टमाटर, पाँच प्याज, दो हरी मिर्च और एक इंच का अदरक का टुकड़ा लें। इनको काट लें, बहुत बारीक करने की हमें ज़रूरत नहीं है। एक बड़ा प्याज लें, उसको बारीक कट कर लें अलग से। एक तेज पत्ता, थोड़ा जीरा लें और दालचीनी का टुकड़ा लें, उसको कूट करके हल्का दरदरा कर लें। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला या फिर आप मीट मसाला ले लें, आधे चम्मच सब्जी मसाला, आधे चम्मच हल्दी ले लें। छोटी कटोरी से आधी कटोरी ताजी मलाई ले लें। दो चम्मच तेल लें, उसमें हमें मटर ऐड कर देने हैं और थोड़ा सा नमक डाल देना है, उसको चला लें और ढक करके उसको थोड़ी देर पका लें। बीच बीच में आप इसको चलाते रहें। जब आपके मटर अच्छे से पक जाते हैं तो इनको अलग बर्तन में आप निकाल लें। और फिर इसके बाद जो ऑयल है हमारा उसको एज इट इज़ रहने दें और उसी ऑयल में हमें मशरूम डाल देने हैं। मशरूम डाल के थोड़ा चला दें और इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला आप डाल दें। डाल करके अच्छे से इसको मिला दें और अच्छे से थोड़ी देर हमें भूनना है। ये थोड़ा पानी भी छोड़ता है मशरूम, तो थोड़ी देर इसको भूनें जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। ये देखिए हमारे मशरूम अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इन्हें आप निकाल लें। फिर उसके बाद हमें दो चम्मच तेल लेने हैं और प्याज डाल देने हैं जो हमने बड़े पीसेस करके रखे थे प्याज के, उसको अच्छे से इसमें डाल करके हमें भूनना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं होने लगे। अब हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो रही है, इसमें टमाटर, अदरक और मिर्च डाल देंगे और चला देंगे। आप चाहे तो लहसुन भी इसमें ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा नमक डाल दें और थोड़ा सा चला करके इसको ढक देना है। ढक करके इसको पकाना है हमें। बीच बीच में आप चलाते रहें ताकि ये लग नहीं जाए। और जब आपके टमाटर अच्छे से गल जाते हैं फिर इसको थोड़ा ठंडा हो जाने दें और इसका पेस्ट बना लें। ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी या बटर ले लें और इसमें जो खड़े मसाले हमने लिए थे उससे तड़का दे दें। और फिर इसके बाद जो कटे हुए प्याज हमने रखे थे बारीक कटे हुए उसको डाल दें और गोल्डन ब्राउन होने तक उसे चलाते रहें। जब गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं हमारे प्याज तो जो पेस्ट हमने बनाया है उस पेस्ट को ऐड कर दें, थोड़ा चला लें और जो मसाले थे हमारे मसाले इसमें आप ऐड कर दें और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर लें और इसको तब तक चलाते रहें जब तक ये ऑयल रिलीज ना करने लगे। ये देखिए ऑयल रिलीज कर रहा है, यानी कि हमारा मसाला पक करके तैयार हो गया है। आप इसमें मटर और मशरूम जो हमने पहले से तल करके रखे थे उसको ऐड कर दें और पाँच मिनट तक लगातार चला लें।
और फिर इसमें आप पानी डाल दें। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना होता है इसमें, थोड़ा पानी डाल करके आप इसको चला लें अच्छे से और पाँच से दस मिनट के लिए ढक दें और इसको पकने दें अच्छे से। और बीच में एक बार चला करके देख लें ताकि ये लग नहीं रहा हो। और ये देखिए हमारा बन करके तैयार हो गया है। और जो मलाई है हमारी, उस मलाई को इसमें ऐड कर दें और एक से दो मिनट इसको पकने दें। मलाई ऐड करने के बाद आप चाहे तो इसमें कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं या फिर आप लास्ट में इसको धनिया से गार्निश करके सर्व कर सकते हैं। आपकी Matar Mushroom बन करके तैयार हो गई है, बहुत ही लाजवाब है। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching my video.